ठीक है, इसी को सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोलेंगे ना, कि सारे रिसोर्सेज का हमने वाइज तरीके से और फ्यूचर जनरेशन का ध्यान रखते हुए इस्तेमाल किया गया है या उनको रिसाइकिल किया है, है ना। कंजम्पशन कम कर दिया, रिसाइकिल कर लिया और उनको यूज किया बार बार, है ना। फॉर एग्जाम्पल ये सिंगल यूज प्लास्टिक को क्यों बैन किया गया है कि आप एक बार यूज करके फेंक देते हो, एनवायरनमेंट तो पॉल्यूट हो जाता है ना, है ना। ये थोड़ा सा वाइजली हमें अपने आसपास ध्यान रखने की जरूरत है। तो हम क्या करें, चीजों को कोशिश करें जितनी बार इस्तेमाल करें, है ना। तो वैसे इंडिया में है ये, ये वाला कंसेप्ट है रीयूजिंग द थिंग्स। हम लोग तो अल्टीमेटली फेंकते ही नहीं है चीज को। चीज खरीद ली पहले उसको पहनेंगे, टी शर्ट खरीद ली, जब वो खराब हो जाएगी उसको क्या करेंगे, पोचे की तरह से यूज करेंगे, फिर पोचा भी खराब हो जाएगा तो हम उसको डस्टिंग के लिए यूज करेंगे, तब वो बिल्कुल यूज करने के लायक नहीं होगी, उसको तब फेंकेंगे, ठीक है। तो ये कंसेप्ट वेस्ट के कंसेप्ट है रीयूज, हम तो कभी से करते आए हैं, है ना। तो हमें कंटिन्यू करना चाहिए, इस चीज पे मजाक नहीं बनाना चाहिए कि आप रीयूज क्यों करें। अच्छी बात है, रिसोर्सेज को जितना कम एक्सप्लॉइट करोगे उतना बढ़िया है। चलिए अब बस एक कहानी है, इसका कुछ नहीं है, ये पेपर में आने वाली चीज नहीं है, हो गया बस। चलिए अगले चैप्टर पे चलते हैं। अब ये ना रिसोर्सेज के टाइप बता रहा है, नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में बात कर रहा है, यही तो है ना नेचुरल रिसोर्सेज, है ना। लैंड हो गया, वाटर हो गया, वेजिटेशन, वेजिटेशन का मतलब पेड़ पौधे, है ना, तो ये सब, और वाइल्ड लाइफ, ये भी तो रिसोर्सेज हैं, एनिमल रिसोर्स ही तो हैं, इनका भी तो यूज हो सकता है ना।
Yes ma'am.
कबूतर का यूज होता था लेटर <laughs> भेजने के लिए, <laughs> बड़ी हँसी आई मानसू, है ना। और कुछ जो अपने, अ, मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट्स की वजह से यूज होते हैं, बाकी हाँ शीप का वूल के लिए यूज हो सकता है, है ना।
Sheep का वूल शीप का वूल के लिए।
तो इनका भी वाइल्ड लाइफ का भी यूज किया जा सकता है। तो अब ये बताएँगे डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो है लैंड का इस्तेमाल किस तरीके से का एक बहुत ही नेचुरल, अ, जो है इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है, ठीक है। और uneven distribution of population in different parts of the world is mainly due to varied characteristic of land and climate. ये कह रहा है कि देखो कई जगह पे तो आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, फॉर एग्जाम्पल प्लेन्स में देखना है ना, एक घर की छत बिल्कुल दूसरे घर के साथ लग रही है और फिर हाई राइज बिल्डिंग्स भी हो रखी हैं। एक जगह देखोगे एक घर यहाँ है, एक दूर है, एक उससे दूर है, पहाड़ों में जाओगे जब, तो ये कह रहा है कि ये क्यों है ऐसा, वो ज्योग्राफिकल फैक्टर्स की वजह से है या क्लाइमेट की वजह से। कई जगह देखोगे घर ही नहीं है। आप जैसे अगर, आ, अपने डेजर्ट एरिया के बिल्कुल वहाँ चले जाओ, आ, बाउंड्री पे, वहाँ नहीं मिलेंगे आपको इतना, आ, जो है सेटलमेंट्स। या लद्दाख के ऊपर चले जाओ, सियाचिन ग्लेशियर में चले जाओ, वहाँ रहने का काम थोड़ी है। तो डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस ये डिसाइड करेंगे कि वहाँ पे पॉपुलेशन कैसी रहेगी, ठीक है। तो लैंड के बारे में बस इतना ही पढ़ना है कि लैंड इज अ रिसोर्स, और ये कह रहा है कि 90% of the world population occupy only 30% of the land area. ये आपको थोड़ा सा याद रखना है कि 30% को ही इस्तेमाल कर रहे हैं हम, बाकी तो इस्तेमाल नहीं कर सकते, या तो क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से या वेजिटेशन की वजह से, हमारे लिए रहने के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है वो, बस इसमें से ये यूज करना था। ये कह रहा है कि लैंड यूज क्या होता है, लैंड का यूज किस तरीके से किया जा सकता है, उसमें कौन सी आप फसल लगा सकते हो, उसमें किस प्रकार के आप घर बना सकते हो, इस हिसाब को मैं क्या कहती हूँ, लैंड यूज कहती हूँ। ठीक है,
ये भी क्लाइमेट के ऊपर डिपेंड होगा।
हाँ, land can also be classified on the basis of ownership, है ना। लैंड को कह रहा है कि आप दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हो, किसके बेसिस पे, कि उसका मालिक कौन है। ठीक है, पहला तो प्राइवेट, जब वो किसी एक इंडिविजुअल की होती है, है ना। दूसरा क्या, कम्युनिटी। प्राइवेट लैंड का एग्जाम्पल,
ये जैसे स्कूल खेत हो खेत वगैरह होते
थारा प्लॉट,
हमारा घर।
खुद का
आपका घर, है ना, और कम्युनिटी लैंड,
पार्क।
कम्युनिटी ये ये कम्युनिटी पंचायती उसमें आते हैं क्या?
हाँ हाँ, जो पूरी community as a whole use कर सकती है, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन, है ना,
पार्क।
पार्क, स्टेडियम, पेरिस, है ना, सारी चीजें। हाँ यही बोलते हो ना तुम, क्योंकि हमारे तो यही बोलते हैं वो।
मैम मॉल वगैरह भी कम्युनिटी लैंड में आएँगे।
हाँ हाँ, जोड़ is also community land है।
मॉल मॉल वगैरह भी कम्युनिटी लैंड में आएँगे।
मॉल तो पर्सनल में आ जाता है।
ऑनरशिप पे डिपेंड करता है उसका ऑनर कौन है। सिंगल ऑनर है तो आप ऑनर नहीं हो ना, यू आर जस्ट विजिटिंग। पर पंचायती की तो, पंचायत की जो जमीन है उसके सब ऑनर है हम, है ना, हमारी तो है। पंचायत मीन्स what, हम सबका जो ग्रुप है गाँव का, वही तो हुआ ना। Next is these community lands are also called common property resources, कि सबकी कॉमन प्रॉपर्टी है ये, है ना। चलिए, इससे ज्यादा कुछ करना नहीं है इसमें। कंजर्वेशन ऑफ लैंड रिसोर्सेज कैसे किया जा सकता है, लैंड का कैसे, एक तो भाई इस पे थोड़े से पेड़ पौधे हैं जो उनको काटना बंद करो, है ना, सो that land जो अपनी फुल कैपेसिटी पे भी तो नहीं है ना। आप पहले क्या होता था, लैंड अगर ठीक ठाक तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं तो ग्राउंड वाटर पे फर्क पड़ता है, है ना। आपने हर जगह घर ही घर बना दिए तो रेन जब होती है ना तो वो जमीन पानी को सोख पाती है, वो नहीं सोख पाएगी तो ग्राउंड वाटर जो है वो बहुत नीचे चला जाता है। अब देखना पहले जब ट्यूबवेल लगा देते तो ऊपर मिल जाता था पानी, अब नीचे जाना पड़ता है, है ना। रीजन ये है कि रिचार्ज नहीं हो पा रहा ग्राउंड वाटर। हमें अपनी मेमोरी में भी याद है कि जब कुएँ से पानी लेने जाते थे तो स-, अ, जब ये बारिश के आसपास का मौसम होता था ना, तो मतलब विजिबली जैसे कि मतलब थोड़ा सा हाथ लगा करके नीचे से पानी लाया जा सकता, इतना ऊपर पानी आ जाता था।
शुरुआत में
हाँ, अब तो है ही नहीं, रिचार्ज होकर के वो ऊपर आ जाता था। अब, अब आप देखोगे ही नहीं इतना ऊपर पानी कभी। तो बेसिकली क्या है कि आपको क्या-क्या काम करने पड़ेंगे इस लैंड को कंजर्व करने के लिए। एफॉरेस्टेशन, एफॉरेस्टेशन का मतलब पेड़ लगाओ। लैंड रिक्लेमेशन, लैंड रिक्लेमेशन का मतलब क्या है कि जो जंगल की जमीन थी उस पर कुछ और बन गया, उस पर आप फॉरेस्ट बनाओ या उसके हिस्से का फॉरेस्ट पेड़ कहीं और लगाओ, है ना। Then regulated use of chemical pesticides, है ना, पेस्टिसाइड्स हो गए या फर्टिलाइजर हो गए। फर्टिलाइजर का तो हरियाणा पंजाब में इतना बुरा हाल हो गया है। जैसे फर्टिलाइजर क्या होता है, एनपीके, ये फर्टिलाइजर है ना, तीन मेजर जो फर्टिलाइजर है, इनका रेशो कितना होना चाहिए, four ratio two ratio one होना चाहिए आइडियली। कि अगर आप एक कट्टा इसका यूज कर रहे हो तो दो इसके यूज करने और चार इसके यूज करने, हमें पता ही नहीं। <laughs> हमें तो बस ठीक है लेना है एक कट्टा यूरिया और अपना कर देना है काम, है ना। तो वो हमने क्या, ये हरियाणा और पंजाब में लगभग लगभग इस स्टेज पर पहुंचा हुआ है, पच्चीस रेशो दस रेशो ये कुछ आठ, मतलब रैंडम ये इस, इस हिसाब तक पहुंचा हुआ है, है ना। तो कुछ है ही नहीं, आता पता ही नहीं है कितना करना है। तो पेस्टिसाइड ज्यादा हो रहे हैं, आप केमिकल का, अ, बेइंतहा यूज कर रहे हो, तो इसको थोड़ा सा चेक करना है, ठीक है। इसकी वजह से लैंड की क्वालिटी डिग्रेड हो रही है। कुछ टाइम के बाद हरियाणा और पंजाब उस फर्टिलिटी जोन में नहीं रहेंगे जहां पहले थे।
पानी की कमी है ना इसलिए हर हमारा डाल रहे हैं।
हम्म, नहीं, पानी से तो फर्टिलाइजर का तो पानी से क्या है,
नहीं मतलब कि जैसे यही वगैरह आ गई तो उसके चक्कर में भी लोग
पानी के पानी पानी के पानी चलता है।
अरे आगे तो वहां पता है क्या है, अब वैरायटी देखनी है ना आपको, उसमें क्या हो सकता है, है ना।
अरे भी नहीं
तो है एग्रीकल्चर इन्वेंशन ऐसी भी हैं कि आपको जो है रेई वाली जमीन है उस पर भी चावल उगते हुए देखे हमने। तो थोड़ा सा रिसर्च करने की जरूरत है, थोड़ा सा अलर्ट होने की जरूरत है कि हम क्या कर सकते हैं, बेटर क्या किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, हम धान क्यों बो रहे हैं, मुझे समझ नहीं आता, और कहीं से ले लो। <laughs>
महंगे
बिकते तो ज्यादा
हाँ?
महंगे बिके
बस यही है, यही है कि महंगे बिक रहे हैं, गवर्नमेंट एमएसपी ढंग से डिसाइड नहीं कर पा रही है, और हम हमारे एरिया के हिसाब से अच्छी फसल कौन सी है हम ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, है ना। धान वेस्ट बंगाल टाइप की जगह के लिए थी जहां पर पानी बहुत ज्यादा है, धूप बहुत ज्यादा है, है ना। धान हमारे लिए कभी नहीं था। तो हमें क्या है कि हमें अच्छा, अब अच्छा अमाउंट मिलेगा, अच्छी चीजें मिलेंगी तो ऑब्वियसली, और उसमें भी इतना अच्छा कहाँ मिल रहा है, उसमें भी नहीं मिल रहा।
दूसरी फसलों के मुकाबले।
हाँ, जैसे दाल में ज्यादा है, हमारा रीजन भी ठीक है दाल उगाने के लिए, पर वो हो जाता है कि हमें एक थोड़ा सा वो होता है कि हम एक ढर्रे पे ही चलते आ रहे हैं, गेहूं धान गेहूं धान गेहूं धान, बस अल्टरनेटिव है, बीच में कितने ज्वार बोदी बरसम बोदी, वो न्यारी बात है ना। नहीं तो हम एक पर्टिकुलर पैटर्न जो है वो फॉलो करते आ रहे हैं जो लैंड की फर्टिलिटी को कम करता है, ठीक है। और फर्टिलिटी कम हुई तो हमने क्या करना शुरू किया, फर्टिलाइजर का बहुत ज्यादा यूज करना शुरू किया, ठीक है। तो लैंड इस हिसाब से जो है वो गलत तरीके से इस्तेमाल हो रही है। अब ये कह रहा है कि लैंड के अलावा दूसरा रिसोर्स क्या हो सकता है, सॉइल, मिट्टी, है ना, ये भी तो रिसोर्स है ना।
Yes ma'am.
अब किसको कहते हैं, thin layer of grainy substances covering the surface of the earth is called soil, ठीक है। अब ये स्टैंडर्ड डेफिनेशन देने की जरूरत नहीं, हम सबको पता है सॉइल क्या है, मिट्टी क्या है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि ये that is closely linked to land, जो चेंज लैंड पे होगा वो आपकी सॉइल में भी होगा, ठीक है। तो सॉइल को भी कंजर्व करने की जरूरत है, क्योंकि सॉइल अगर कंजर्व नहीं करोगे तो फिर वही है कि फर्टिलिटी, सॉइल की तो फर्टिलिटी की बात कर रहे हैं ना, Right mix of minerals and organic matter make a soil fertile, ठीक है, ठीक है, अगर मिनरल्स में ठीक ठाक से होंगे, खाद नेचुरल ज्यादा यूज करोगे तो उसकी फर्टिलिटी बढ़ेगी, ठीक है। हाँ, ये किताबों में लिख देना बहुत आसान होता है, ये केस स्टडी इसको पढ़ने की जरूरत नहीं, लैंडस्लाइड की। हाँ, ये एक थोड़ा सा, अ, डायग्राम है, ये सॉइल को बताता है। ये है आपकी टॉप सॉइल, ये नहीं, ये तो वेजिटेशन है, घास उगी हुई है, ठीक है। ये है आपकी टॉप सॉइल, इसमें क्या है, ह्यूमस क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर जो गिर गया उसका जो है वो अवशेष है ना। और दूसरा क्या है, सब सॉइल, सैंड है, सिल्ट है, क्ले है, ठीक है। सैंड, सिल्ट और क्ले का फर्क सबको पता है या नहीं पता है? सैंड है दानेदार जो मिट्टी होती है वो मोटे दानों वाली, जो जनरली हमें कहाँ मिलती है, राजस्थान के आसपास के एरिया में मिलती है, ठीक है। उससे थोड़े पतले दानों वाली होती है सिल्ट, और सबसे पतली और चिपकी हुई सी मिट्टी होती है क्ले, है ना, बिल्कुल बारीक दानों वाली, ठीक है। तो इसमें क्या है, वाटर रिटेंशन रहता है, ये जहाँ क्ले होगी पानी ऊपर रहेगा, है ना, और ये थोड़ी से थोड़ा सा पानी को एब्जॉर्ब कर सकती है। इसमें, इसमें पानी नहीं रुकेगा सैंड के साथ, इसमें तो बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाएगा नीचे तक, ठीक है। फिर उसके बाद ये कह रहा है वेदर्ड रॉक मटेरियल। देखो कोई भी रॉक है सरफेस पर, रॉक का मतलब चट्टाने, वो आपकी चट्टाने पर्वतों से भी हो सकती है, वैसे भी हो सकती हैं। अब ये टूटेंगी छोटे छोटे टुकड़ों में, ये तो हवा लगने से, पानी लगने से या किसी भी चीज से, और वो गिर करके यहाँ इकट्ठे हो जाएँगे, ये over the period of time बनाएगा सॉइल, मिट्टी, ठीक है, वेदर्ड रॉक मटेरियल। और पेरेंट रॉक का मतलब जिस रॉक की ये मिट्टी है वो चट्टान, चट्टान से टूट के क्या बना, वेदर्ड रॉक मटेरियल बना। अब वो उसने क्या बनाया, सब सॉइल। सब सॉइल में बिल्कुल पतले पतले उसमें, अ, डिस्ट्रीब्यूट हो गए और छोटे उसमें दानों में डिस्ट्रीब्यूट हो गई, तो उसने बना दिया सॉइल। समझ में आ गई? सीक्वेंस आपसे पूछी जा सकती है, वो किसी भी पेपर में पूछ सकते हैं ये कि सीक्वेंस बताओ। सबसे पहले होगी पेरेंट रॉक, सबसे नीचे, उसके ऊपर आएगी वेदर्ड रॉक, वेदर्ड मतलब जो टूटी फूटी टुकड़ों वाली चट्टाने हैं, देन सब सॉइल और उसके बाद सॉइल, ठीक है। अब ये कह रहा है कि सॉइल को बनने में किन चीजों का महत्व है, किन चीजों की वजह से सॉइल या मिट्टी बनती है। पहला तो पेरेंट रॉक डिटरमाइन करती है। पेरेंट रॉक का मतलब जो मेन रॉक है जिससे वो मिट्टी बनने वाली है, वो कैसी होगी इस बात पर डिपेंड करेगा। फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ पर कैसी मिट्टी है, जो नदियाँ अपने साथ बहा करके लेके आई है, वैसे वाली मिट्टी है। अगर मैं थोड़ा सा नीचे साउथ की तरफ जाने लगूं और मिड में आऊं इंडिया के, तो कैसी काली मिट्टी होगी, ब्लैक सॉइल होगी। वो क्यों? क्योंकि वो जो पेरेंट रॉक है वो इग्नियस रॉक है।
जो हमने सिक्स क्लास के NCERT में I guess किया था, है ना। इग्नियस का मतलब जो आपकी लावा वगैरह से मिलकर के चट्टान बनी है, तो जैसी वो पेरेंट रॉक होगी वैसी सॉइल वहां पर फॉर्म करेगी, ठीक है। रिलीफ, रिलीफ का क्या मतलब है? ऊंचाई कितनी है, झुकाव कितना है, इस टाइप की चीजें। Flora, fauna and micro organism, इस पे भी डिपेंड करता है। फ्लोरा क्या, पेड़ पौधे कैसे हैं, फोना आपके जीव जंतु कैसे हैं, then micro organism bacteria, virus, fungi, ये सब है क्या है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये ह्यूमस के फॉर्मेशन का जो है वो रेट डिसाइड करते हैं। जहां पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज्यादा होंगे, आप देखना ह्यूमस क्या होता है, बेसिकली कोई भी ऑर्गेनिक, कोई कुत्ता मर गया, बिल्ली मर गई, वो वहां पे पड़ा हुआ, over the period of time गल सड़ के जो है वो मिट्टी में मिक्स हो जाता है, है ना, तो उसको बोलते हैं हम ऑर्गेनिक मैटर को ह्यूमस बोलते हैं जनरली। तो ये कहता है कि जहां माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज्यादा होंगे वो जल्दी फटाक से सॉइल में मिल जाएगा, है ना, और जहां पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म या टेम्परेचर कम होगा वो इतना जल्दी नहीं उसमें मिक्स होगा। टाइम, टाइम जो वो थिकनेस डिटरमाइन करता है। अगर लंबे टाइम तक सॉइल की परत चढ़ती जाएगी चढ़ती जाएगी, वो सॉइल कैसी होगी, थिक होगी, मोटी लेयर होगी। और अगर टाइम कम होगा तो वो लेयर पतली होगी। Then climate, temperature कैसा है, रेनफॉल कैसा है, रेट ऑफ वेदरिंग कैसा है। रेट ऑफ वेदरिंग का मतलब टूट के गिरने का, चट्टान टूट के गिरती है तो वो रेट कैसा है, इस बात पे भी बहुत फर्क पड़ता है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि सॉइल फॉर्मेशन इनमें से किस किस पर डिपेंड करती है, तो इन सब पे, पेरेंट रॉक पे भी डिपेंड करती है, रिलीफ पे भी, फ्लोरा फोना पे भी, टाइम पे भी और क्लाइमेट पे भी, ठीक है। वन टू थ्री फोर करके भी पूछे जा सकते हैं कि इनमें से किस किस में, किस किस पे सॉइल फॉर्मेशन डिपेंड करती है, है ना। तो अब पता चल गया आपको। अब ये कह रहा है कि जब सॉइल खराब होने लगती है, डिग्रेड होने लगती है, तो बेसिकली उसका कंजर्वेशन कैसे किया जा सकता है, उसको बचाया कैसे जा सकता है। ये दे रखिए, ये ट्वेल्थ के NCERT में कराऊंगी मैं। इंडिया की सॉइल कितने कितने तरीके की होती है, alluvial, black, red, laterite, desertic या माउंटेन। माउंटेन वाली कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। तो ये basically main group of soil India में मिलता है। एलुवियल कहाँ मिलेगा? एलुवियल का मतलब ये होता है ना, छोटे छोटे कंकड़ पत्थर जमा होना, जो नदियां लेकर के आती हैं, जहां पर प्लेन्स है, है ना।
पहाड़ी एरिया, पहाड़ी एरिया तो वहाँ से
हाँ नहीं, पहाड़ी एरिया
सेंट्रल इंडिया।
सेंटर में नहीं, गंगा यमुना दोआब, ब्रह्मपुत्रा के प्लेन, है ना, इंडस के प्लेन, यहां पर मिलेगी एलुवियल सॉइल। एलुवियल बेसिकली क्या होता है कि जब अ, नदी अपने साथ कुछ बहा करके लेके आती है, कहाँ जमा कर रही है वो?
हाँ, हमारे जो गंगा यमुना वाला जो एरिया है, ये हरियाणा पंजाब हो गया, यूपी हो गया, बिहार हो गया, है ना, ये इस टाइप का एरिया, प्लेन वाला एरिया, वहाँ डिपॉजिट करती है। और आपकी जो ये ब्लैक सॉइल देखने को मिले पठार वाले एरिया पे देखने को मिलेगी, है ना। तो ये हम ट्वेल्थ के NCERT में करेंगे एक्सटेंसिवली। तो ये कह रहा है कि कैसे बचाया जा सकता है। पहला तरीका तो है मल्चिंग। मल्चिंग का क्या मतलब होता है, जब फसल लगा दी आपने, उसके बीच का जो खाली एरिया हो गया उसको किससे कवर कर दो, ऑर्गेनिक मैटर से। ऑर्गेनिक मैटर क्या हो सकता है, स्ट्रॉ। स्ट्रॉ का मतलब क्या है, अपनी जैसे नॉर्मली ले लो, पराली ले लो, कुछ भी ले लो, है ना, जो इससे जो है उसको कवर कर दो। अब वो धीरे धीरे क्या होगा, मिक्स होकर के सॉइल में खाद का काम करेगा, ठीक है, सॉइल कंजर्व हो जाएगी। मल्चिंग का मतलब ही होता है कि खाली ग्राउंड को आप खाद से भर दो, ऑर्गेनिक, है ना। दूसरा क्या है, कंटूर बैरियर्स। कंटूर बैरियर्स का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे स्टोन लगा दिए, कहीं पे घास लगा दी और एक बैरियर सा बिल्ड कर दिया चारों तरफ, है ना, कि सॉइल उड़ करके कहीं ना जाए। जनरली ये कहां पर आप डेजर्ट एरिया के पास पास देखना, टीले का टीला सरक जाता है रात को, है ना। तो हम ऐसे केस में मिट्टी ना ज्यादा उड़े उस चक्कर में हम क्या करते हैं, कंटूर बैरिंग करते हैं, कटे ना मिट्टी। देन रॉक डैम, चट्टानों का एक डैम सा बना देते हैं, ठीक है। ये जो हम ये बना रहे होते हैं ना, डोले बना रहे हैं अपने खेत के चारों तरफ, ये तरीका बेसिकली वही था। अब तो खैर हमने बाउंड्री मार्क करने के लिए बना रखे हैं कि ये मेरा नहीं तेरा, है ना, पर वो जनरली किस लिए होता था, वो बेसिकली इसी रोकने के लिए होता था कि पानी के साथ साथ मिट्टी भी बह के ना चली जाए सारी, है ना। देन आपका टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग का एग्जाम्पल बता सकते हो? टेरेस का मतलब क्या होता है? छत को बोलते हैं वैसे टेरेस ना, वो थोड़ा सा बाहर की तरफ, ऊपर वाली छत थोड़ी बाहर की तरफ नहीं निकली होती है, उसको टेरेस बोलते हैं। पहाड़ों पे देखने को मिलता है कि एक लेयर ऊपर बन गई, फिर पहाड़ी पे थोड़ी सी नीचे जाके बन गई, स्टेयर केस टाइप बनाते हैं, है ना।
वो स्टेयर केस टाइप बनाते हैं।
हम देख सकते हैं बोर्ड पे भी, ये है जैसे टेरेस फार्मिंग, सॉरी ये रहा, है ना, पहाड़ों पे देखने को मिलती है। फिर उसके बाद इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग का मतलब क्या होता है? बरसम की गेला सरसम देखी है ना सारा ने, वही होती है इंटरक्रॉपिंग। ये वो थोड़ा अंग्रेजी के नाम होते हैं और कुछ नहीं होता, हम सबने सब कुछ देखा हुआ है, ठीक है। इंटरक्रॉपिंग का मतलब क्या है, एक फसल के साथ साथ दूसरी फसल को बो देना, ठीक है। This is what we call intercropping. इसमें क्या हो सकता है, इसमें एक साथ नहीं आएगी दोनों फसल। जैसे आप बीच में सरसों बड़ी हो जाती ना, बीच बीच में उसको काटते रहते हो, फिर उसके बाद आप जो अपनी वो बाकी की फसल काटते हो। टाइमिंग भी अलग अलग हो सकती है दोनों क्रॉप के मेच्योर होने की, ठीक है। नेक्स्ट इज कंटूर प्लगिंग, प्लगिंग का मतलब क्या होता है, जब हम खेत को बहाते हैं, बहा-, बहाना तो पता है ना सबको, तो वो कंटूर के साथ साथ करो कि जहाँ बाउंड्री है ना उसके अकॉर्डिंग ही करो। हम भी ऐसा ही करते हैं कि जैसे डोले जिस तरह से मार्क कर रखे होते हैं हम वैसे ही चलाते हैं अपने उसको, हाँ ट्रैक्टर को हल को पहले चलाते थे, है ना, तो उसी के अकॉर्डिंग करो, ऐसा मत करो कि बाउंड्री कहीं पे है और तुमने कहीं पे बहा दिया, है ना। तो कंटूर प्लगिंग का मतलब बस यही होता है, ये थोड़े फैंसी नाम है। Then shelter belts, shelter belts का मतलब क्या होता है कि जो कोस्टल एरियाज होते हैं ना या फिर ड्राई सूखे एरियाज होते हैं, वहाँ पर ट्रीज प्लांट कर दिए जाते हैं चारों तरफ, है ना। उस ट्री प्लांटेशन को कि हवा जो है वो मिट्टी को ना ले जाए अपने साथ, जैसे ये कर रखे। ये खैर अभी तो हम क्या करते हैं, हम तो जनरली इसको कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं कि कई खेतों में देखा होगा ना आपने, पॉपुलर के पेड़ लगा दिए कि पांच एक साल खड़े रहेंगे फिर काट के बेच देंगे। सफेद, सफेद तो हमारे यहाँ का ना वैसा ही प्लांट है, वो आता ही आता है, मतलब आप उसको ये नहीं कह सकते ये आपने लाया है।
नहर के साइड में होता है।
हाँ नहर के साइड में, हाँ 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 हाँ, उनके साथ मिलेंगे।
ज़्यादातर नहर रोज भाई के सारे।
क्या कहते हैं सफेदे को इंग्लिश में? यूकेलिप्टस कहते हैं इसको, है ना। जनरली कहाँ मिलता है, कैसे रीजन में मिलेगा? जहाँ थोड़ी पानी की कमी होती है। ये बहुत ज्यादा पानी वाले एरिया में नहीं होता, ठीक है। अपने एरिया को भी हम बहुत ज्यादा पानी वाला कंसिडर नहीं कर सकते, है ना। तो ये भी मतलब कंपैरेटिवली हम रोहतक में, इसलिए हमें लग रहा है रोहतक सोनीपत ये अपने जींद वाला एरिया, इससे थोड़ा आगे निकल करके देखेंगे तो पता चल जाएगा कि इतने ज्यादा पानी वाले एरिया में नहीं है हम। तो, अ, यूकेलिप्टस ऐसे एरिया का, क्योंकि जड़ नीचे तक होती है और पानी जो है वो सूखे में भी आराम से रह सकता है, ऐसी कोई बात नहीं इस पेड़ के साथ। तो शेल्टर बेल्ट लगाना मतलब खेत के चारों तरफ पेड़ लगा देना, ठीक है, उसको कहते हैं। ये generally coastal area, coastal area में क्यों लगाते हैं? समुद्र का पानी ना ले जाए सब कुछ बहा के। और ड्राई में क्यों? वो पूरा पूरा रेत उड़ जाए, पता चला खेत का। तो इन सब चीजों को प्रिवेंट करने के लिए, हवा के एक्शन को प्रिवेंट करने के लिए खेत के चारों तरफ पेड़ लगा देते हैं। आजकल ये कमर्शियल भी हो गया है कि खेती तो हो ही रही है, साथ में चारों तरफ वो पेड़ भी हो जाएँगे, है ना। वाटर, आपको पता होगा कि फ्रेश वाटर जो, जो हम पीने का पानी जिसको बोलते हैं, वो तो बहुत ही कम अवेलेबल है हमारे लिए, है ना। कहीं आइस कैप्स में या नदियों में ही मिल सकता है, नहीं तो ज़्यादातर पानी कैसा है, समुद्र में पानी है जो पीने के लिए लायक नहीं है। तो पानी का कंजर्वेशन बहुत ज़रूरी है। ये कह रहा है कि वाटर साइकिल की भी बात करेगा कि what is water cycle. Water cycle का सीधा सा मतलब ये है कि बारिश हुई, अब बारिश होकर के कहाँ आएगी, ग्राउंड पे, ग्राउंड पे आ गई। अब ग्राउंड पे आ रही है तो कहाँ गई? किसी तालाब या नदी में गई। अब क्या हुआ, ऊपर सूरज है, ये इवेपोरेशन होगा, इवेपोरेशन होकर के पानी कहाँ, क्लाउड में फॉर्म करेगा, क्लाउड में चला गया, प्रेसिपिटेशन हुआ और बारिश फिर से हो गई। तो एक साइकिल कंटिन्यू रहता है, ठीक है, कि ऊपर से बादलों से धरती पे, धरती से बादलों में, इस this is what we call water cycle, ठीक है। तो ये कह रहा है कि हमें बेसिकली किसकी जरूरत है, हमें थोड़ा सा वाटर को कंजर्व करने की जरूरत है। ये पैराग्राफ पढ़ोगे तो इसमें कुछ खास है नहीं वो करने के लिए, याद करने के लिए, हाँ बस यही है, the process of evaporation and precipitation and run off. Run off क्या होता है, ये जब बादल से और नदियों में आया ना, इसको रन ऑफ कहते हैं, कि धरती पे गिरा या तो ग्राउंड वाटर में चला गया या नदियों में या आपके लेक्स में चला गया, इसको रन ऑफ कहते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, बस ये कह रहा है कि अर्बनाइजेशन की वजह से पानी वानी की अवेलेबिलिटी कम हो रही है, river Yamuna is getting polluted, polluted तो होएगी। चलिए, कंजर्वेशन कैसे किया जा सकता है, तरीके बताओ, पानी को कंजर्व कैसे किया जा सकता है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जा सकती है सबसे पहले तो, पुराने टाइम में भी अवेलेबल थी हमारे पास, ये बाउलीज वगैरह बनती, महम में देखी होगी तुम लोगों ने, गए हो कभी देखने, है ना, <laughs> महम के ही होंगे आधे तो। <laughs> ठीक है, तो वो पानी को कंजर्व करने के लिए ही होती थी, ठीक है। पानी को कंजर्व करने का क्या है कि जब जरूरत पड़ेगी तब इस पानी का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। और दूसरा क्या तरीका हो सकता है, स्टोरेज टैंक्स में स्टोर कर लेना कि जब पानी, अ, कम होगा तब हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे। ये जो हमने तालाब बना रखे हैं ये भी बेसिकली क्या थे, वाटर को कंजर्व करने का ही एक तरीका थे, ठीक है। तो इन तरीकों से पानी जो है वो कंजर्व किया जा सकता है। और इंडस्ट्री, अ, के जो एफ्लुएंट है, इंडस्ट्री के एफ्लुएंट मतलब केमिकल्स, वो ना जाने दिए जाए पानी में कि क्वालिटी खराब ना हो। और दूसरा क्या तरीका है कि खेतों में पानी देने का तरीका हमें थोड़ा सा सुधारना पड़ेगा, या तो हम स्प्रिंकलर से, है ना, या फिर ड्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें पानी जितना जो है वो जितना इस्तेमाल करके हम आधा किला बेसिकली पानी का भरते हैं ना, तो इससे और ज्यादा भरा जा सकता है। एक बार सेटअप की कॉस्ट होती है, but it will conserve the water in long run, ज्यादातर लंबे टाइम के लिए पानी को, अ, जो है बचाएगा ही। बस ये है, इसमें और कुछ नहीं है। ट्रिकल, इसको क्या कहते हैं, ड्रिप या ट्रिकल इरिगेशन। ट्रिकल का मतलब क्या है कि आपने लगा दिया, टपकता रहेगा, जितनी उसको जड़ में टपकेगा, जितनी उसको जरूरत है पौधे को, उसके लिए इनफ है, है ना। अब जैसे हम पौधे की बात करें, एक बाल्टी पानी है, खूब पौधे लगे हुए, एक तो हमने वो सब पे छिड़क दिया, एक हमने मग से थोड़ा थोड़ा लेके सबकी जड़ों में डाल दिया, तो शायद वो चार या पांच मग में काम चल जाएगा एज कंपेयर टू पूरी बाल्टी, है ना। मैं छोटे एग्जाम्पल से मैंने समझा दिया आपको। वाइल्ड लाइफ का कैसे किया जा सकता है, हम्म, बायोस्फीयर किसको कहते हैं अदिति?
एटमॉस्फेयर,
जहां पे हवा,
हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर सारे इकट्ठे होते
हाइड्रोस्फीयर पानी और लिथोस्फीयर का मतलब जमीन मिलते हैं और वहीं पे जीवन होता है, है ना। तो हम जहां रह रहे हैं what is this, this is biosphere, है ना, क्योंकि हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन मिल रही है, पीने के लिए पानी मिल रहा है और बाकी संसाधनों के लिए जमीन भी मिल रही है, ठीक है। तो this is what we call biosphere. और बेसिकली क्या कहते हैं, इकोसिस्टम किसको कहते हैं? आपस की अरेंजमेंट हमारी, पानी के साथ हमारी अरेंजमेंट या मतलब उसके साथ या आपस में एक दूसरे के साथ arrangement, this is what we call ecosystem, ठीक है। बस ये डेफिनेशन है, इससे ज्यादा इसमें कुछ करने का है नहीं। हाँ, वाइल्ड लाइफ किसको कहते हैं?
एनिमल्स, बर्ड्स, मैमल्स,
हाँ ठीक है, जो बेसिकली एक्वेटिक लाइफ वाले भी, एक्वेटिक मछलियां, है ना, ये सब। और ये सब हमें क्या देते हैं? मिल्क, मीट और हाइड्स एंड वूल्स, ठीक है। ये तो मेडिसिनल हर्ब है जिसको ब्रह्म कमल कहते हैं, ये ब्लू किंगफिशर है, तो ये वाइल्ड लाइफ है, है ना। और अगर मैं बात करूं, ये एक छोटा सा फैक्ट यहां पर दे रखा है, वल्चर। वल्चर क्या है?
स्कैवेंजर्स,
स्कैवेंजर की तरह काम करते हैं। बट एक दवाई का नाम आपने सुना होगा, पेन किलर का, डेक्लोफिनेक, है ना।
जिसकी वजह से
डेक्लोफिनेक हम ह्यूमन कंज्यूम करते हैं या कोई भी, अ, जो है एनवायरनमेंट में फैली हुई है, वल्चर जब भी उसको खाएगा उसकी किडनी फेल हो जाती है, ठीक है। तो ये जो क्लीनिंग का काम था, वल्चर खत्म हो जाएंगे तो फिर कौन करेगा? तो एक भी स्पीसीज अगर हमारे आसपास से खत्म होती है तो ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए गलत है, ठीक है। तो ये हरियाणा का करंट अफेयर है कि ये, इसको, अ, वल्चर को कंजर्व करने के लिए पिंजौर में बनाया गया है एक सेंटर जिसको जटायु कहते हैं, ठीक है, उसका नाम जटायु रखा गया है, वल्चर को कंजर्व करने के लिए, ब्रीड जो है वो, अ, वो करने के लिए, ठीक है। तो इतना याद रखना, डेक्लोफिनेक की वजह से मर रहे हैं, किडनी फेलियर की वजह से। तो डेक्लोफिनेक को अभी बैन किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। चलिए, हम्म,
ये हाइट्स क्या होता है? हाइट्स।
अच्छा ये हाइड्स, हाइड्स का तो मतलब कुछ नहीं होता, जो पो-, पेड़ पौधों की जड़ों में और इन सब में रहते हैं ना, ऐसे प्लांट्स या एनिमल्स को कह देते हैं। चलिए अगला है स्कैवेंजर्स, चलो ये कर लिया मैंने। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन, ये मैंने आपको बताया था कि फॉरेस्ट कहाँ होंगे, ग्रासलैंड्स कहाँ होंगे, है ना, ये सब आपको ध्यान रखना है। शॉर्ट, छोटे पेड़ या घास कहाँ होगी, जहां रेनफॉल कम होगा, है ना, जहां रेनफॉल ज्यादा होगा ट्रॉपिकल एरियाज में, वहां के पेड़ बड़े बड़े होंगे, लंबे लंबे होंगे, ठीक है। और बिल्कुल ड्राई रीजन में क्या मिलेगा, यूकेलिप्टस, है ना। बस ये पढ़ना इससे हो जाएगा, थोड़ा सा एक बार रीडिंग ले लेना, उससे काम चल जाएगा, कुछ ऐसे याद करने के लिए नहीं है इसमें।
किस किस को नहीं पता ये national park, wildlife sanctuary, biosphere reserve? चलो इसको होमवर्क की तरह से लिखो, आपको पता करना what is national park, what is wildlife sanctuary and what is biosphere reserve, और कितने हैं, कहाँ कहाँ ये मैं याद करा दूँगी, लिस्ट दे दूँगी, पर ये आपको ये पता होना चाहिए कि कितने बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं, नेशनल पार्क इंडिया में कितने हैं और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इंडिया में कितनी है। ठीक है, ये तो हम एक लिस्ट से लर्न करेंगे कि कौन सा कहाँ है, जो न्यूज़पेपर में भी दिखेगा तो हम उसको इंडिया के मैप पे चेक कर लेंगे कि कौन सी स्टेट में और कहाँ है। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए। इनमें, अ, इनको क्लासिफाई किया जा सकता है एरिया ऑफ प्रोटेक्शन की वजह से, कि जैसे नेशनल पार्क सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड एरिया होता है, उसमें किसी तरह की कोई कमर्शियल एक्टिविटी अलाउड नहीं होती कोर एरिया में, बफर जोन में आप जो है वो एनिमल्स देख सकते हो या टूरिज्म चल सकता है, है ना, तो इस तरह से होता है, जोन वाइज डिवाइडेड होते हैं ये। तो आपको देख करके आना है किसको मैं डेफिनेशन वाइज नेशनल पार्क कहूँगी, किसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, किसको बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाएगा। ठीक है, ये होमवर्क आपको करना है। हाँ, साइट्स के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। वन महोत्सव तो कुछ ऐसे है नहीं, वन महोत्सव मनाते हैं, पेड़ वेड़ लगाते हैं इसमें, ठीक है। साइट्स एक कन्वेंशन है। कन्वेंशन का मतलब क्या है? जब बहुत सारे देश मिलकर के बैठते हैं और एक चीज को डिसाइड करते हैं कि भाई हम ये करने वाले हैं। साइट्स में क्या डिसाइड किया कि कुछ एनिमल ऐसे हैं जो खत्म होने वाले हैं, उनमें ट्रेड नहीं की जाएगी, उनको खरीदा या बेचा नहीं जाएगा, जो कोई करता मिला उसको सजा दी जाएगी। तो सारी कंट्रीज अपनी अपनी कंट्री का लॉ पास करो। तो हमने कौन सा लॉ पास किया? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। ठीक है, साइट्स को ही वो करने के लिए कि भाई जो भी इनके बीच में ट्रेड करेगा ना, जैसे हाथी दांत बंद कर दिया ना ट्रेड करना, उसके लिए हाथी को मार देते थे, हाथी इज इंडेंजर्ड, वो बेचारे वैसे ही खत्म होने वाले हैं। तो ऐसे क्या करेंगे कि ये सब्सटेंस आप जो है वो ट्रेड नहीं कर सकते, है ना। जैसे पेंगोलिन्स, जिनकी वजह से कोविड आया था, पेंगोलिन्स में ट्रेड होता था, सबसे ज्यादा ट्रेडेड एनिमल है, है ना, तो उसको बैन किया गया कि आप जो पेंगोलिन्स में ट्रेड नहीं की करोगे। तो ज-, मतलब जो साइट्स की लिस्ट में आ जाएगा ना, उसमें अगर आपने ट्रेड की या उसको आपने पालतू अपने घर पे रखा तो आपको सजा होगी। ठीक है, highest degree of protection CITES करके, अ, वन में आता है, टू में आता है, ऐसे करके लिस्ट बनी हुई होती है। जब भी हम कोई एनिमल पढ़ेंगे ना तो हम उसमें पढ़ेंगे कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के कौन से शेड्यूल में आता है, साइट्स के कौन से शेड्यूल में आता है, और आईयूसीएन क्राइटेरिया क्या है इसका। आईयूसीएन तो सबको पता है ना, यूपीएससी वालों को तो सबको पता होगा। आईयूसीएन क्या है कि वो क्लासिफाई करता है कि ये एंडेंजर्ड है, ये ब-, जो है क्रिटिकली, अ, जो है खत्म होने वाला है, एक्सटिंक्ट हो चुका है, खत्म ही हो गया है बिल्कुल, तो हम उनको क्लासिफाई करते हैं। ठीक है, वल्नरेबल है कि खत्म हो जाएगा अगर आपने इसी तरीके से इसके साथ आपने ट्रेड किया या इसको मारा तो, है ना। सलमान खान को सजा हुई थी <laughs> वो इसी इन्हीं, इन्हीं वजह से हुआ था कि कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो बैन होते हैं।
Yes ma'am.
ठीक है, <coughs> और आपको पता है conservation of animal and, uh, basically plants is your fundamental duty, है ना। आपके इक्यावन ए में लिखा है, आर्टिकल इक्यावन ए में, कि इस देश के एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना आपकी जिम्मेवारी है, ठीक है। चलिए ये दे लिया, साइट का पूरा नाम भी दे लिया, इसको ध्यान से रखना है। CITES conserve-, uh, convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora. एक इंटरनेशनल अग्रीमेंट है, किसके बीच में? डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट्स के बीच में, ठीक है। क्या करता है ये? It is to ensure that international trade in specimen of wild animal and plants does not threaten their survival. कि ट्रेड की वजह से ऐसा ना हो कि ये बेचारे सर्वाइव ही ना कर पाए, खत्म हो जाए। जैसे Asiatic lion, Gir national park is the only home जहां वो बचे हैं बेचारे, है ना। तो इसमें पेड़ भी आते हैं, अ, पेड़ पौधे भी आते हैं और जानवर भी आते हैं, दोनों आते हैं। ये याद रखना कि सिर्फ जानवर में नहीं है, दोनों में ट्रेड ये डील करता है। चलिए the last chapter for today, ये कह रहा है मिनरल। क्या होते हैं मिनरल? नेचुरली जो है हमें जो सब्सटेंसेस मिलते हैं जिनकी एक केमिकल कंपोजिशन होती है, कुछ केमिकल मिक्स होते हैं, तो उसको मैं क्या कहती हूँ? मिनरल कहते हैं, ठीक है। इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, कहीं पे कोई मिनरल मिलेगा, कहीं पे कोई मिलेगा, या कहीं पे ऐसा भी हो सकता है जैसे फॉर एग्जांपल आपका स्विट्जरलैंड, वहां पे एक भी मिनरल नहीं मिला अभी तक, ठीक है। तो वो डिफरेंट डिफरेंट ज्योग्राफिकल लोकेशंस पे या इन सारी चीजों पे डिपेंड करते हैं। Minerals are formed in different type of geological environment, ठीक है। हर, अ, मिनरल को, अ, अकर करने के लिए अलग-अलग कंडीशंस की जरूरत होती है। फॉर एग्जांपल कोल को किस चीज की जरूरत है? प्रेशर की, है ना, हीट की, तब जा करके बनेगा। और से ऐसा तो फिर वही बात है ना कि डायमंड भी सेम तरीके से बनता है और पेट्रोल भी सेम तरीके से बनता है, but different different condition, different different geographical conditions उनको अलग-अलग तरीके से क्लासिफाई करते हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ मिनरल्स, बस इतना ध्यान रखना है कि कितने टाइप के होते हैं। पहला तो मेटालिक, जिनमें धातु का कंटेंट होता है। दूसरा नॉन मेटालिक, जिनमें धातु का कंटेंट नहीं होता है। मेटालिक को दो तरीके से क्लासिफाई किया जा सकता है, फेरस मतलब जिसमें आयरन मिलेगा, नॉन फेरस जिसमें आयरन नहीं होगा, ठीक है। तो ये बेसिकली क्लासिफिकेशन है। आयरन ओर हो गया, मैग्नीज हो गया, क्रोमाइट्स हो गया, ये सब क्या है? फेरस है। और नॉन फेरस कौन से हैं? गोल्ड, सिल्वर, कॉपर और लेड, ठीक है। नॉन मेटालिक जैसे लाइमस्टोन, ठीक है, माइका, जिप्सम, ठीक है। मिनरल तो है पर इनमें क्या है, मेटल नहीं है। चूना पत्थर मेटल थोड़ी है उसमें, but still that is a mineral.
हाँ, अब ये कह रहा है कि मिनरल को निकाला किन किन तरीकों से जा सकता है। पहला तो माइनिंग, माइनिंग का मतलब खदानों से खोद के निकाला जा सकता है। ये ओपन कास्ट का मतलब खुली हुई माइन है, ओपन एरिया में है, आप निकाल सकते हो। दूसरा शाफ्ट माइनिंग, शाफ्ट का मतलब पूरी शाफ्ट लगा करके धरती के अंदर से निकाला जा रहा है, फॉर एग्जाम्पल पेट्रोलियम वगैरह। शाफ्ट माइनिंग का मतलब ऐसे ये भी होता है क्लोज्ड है, आपको धरती के ऊपर नहीं दिखेंगे, आपको एक पूरा सुरंग के अंदर से जाकर के लाना पड़ेगा। देन ड्रिलिंग, ड्रिल करके निकालना है धरती के अंदर से। देन योर क्वारिंग, क्वारिंग का मतलब होता है ऊपरी सतह से निकाल लिया, बस आपको दिख रही थी आपने निकाल लिया, ठीक है। तो ये तरीके हो सकते हैं एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल के। ये इसके बारे में आपको, अ, दे रखा है। ड्रिलिंग का मतलब है कि एक पूरा बोर खोदा जाएगा, एक पूरा गड्ढा बनाया जाएगा, वहाँ से निकाला जाएगा। That lie near the surface of earth, उनको क्वारिंग करके भी निकाला जा सकता है।
मैम फिर शाफ्ट माइनिंग और ड्रिलिंग में क्या फ़र्क?
दोनों में फर्क है। ड्रिलिंग का मतलब क्या होता है, एक थो-, छोड़, छोटे एरिया को आप ड्रिल करोगे, और ड्रिल कोई लिमिट थोड़ी है कहाँ तक करना है, जहाँ तक आपकी टेक्नोलॉजी अलाउ करेगी आप ड्रिल करोगे, है ना। फॉर एग्जाम्पल पेट्रोलियम, वो तो पता नहीं कितनी लेयर्स के नीचे आपको ड्रिल करना पड़ता है, है ना। शाफ्ट माइनिंग जो है वो इतने नीचे तक नहीं जाती, है ना। ओपन कास्ट का मतलब होता है ओपन खुली हुई माइन से खोद रखी है कोल।
और क्वेरी?
क्वेरिंग, क्वेरिंग का मतलब है सतह पे ही है बिल्कुल, आपको दिख रही है आप निकाल लो। जैसे आपके केरला कोस्ट पे, मालाबार कोस्ट पे यूरेनियम मिलता है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मिनरल, ये कह रहा है कहाँ कहाँ क्या क्या हो सकता है, तो आपको ये देखना है कि किन किन कंट्रीज में क्या क्या हो सकता है। ये बेसिकली ऐसे इतना जबरदस्ती करने की जरूरत नहीं, अपने साथ याद करने के लिए मोटे मोटे से फैक्ट याद कर लेना। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये sedimentary rock formation of plains and young fold mountains contains non metallic minerals like limestone. Sedimentary rock कौन सी होती है?
सेडिमेंट्स सेडिमेंट्स।
सेडिमेंट से बनी हुई, जो चट्टानें अपने साथ कंकर पत्थर लेकर के आती हैं और जमा कर देती हैं, तो वहां बनती है सेडिमेंट रॉक। सेडिमेंट रॉक का एग्जाम्पल आपके हिमालयाज, है ना, यंग फोल्ड माउंटेन जो फोल्ड से बने, प्रेशर लगा और फोल्ड हो गए ऊपर की तरफ, तो ऐसे एरिया में जनरली क्या नॉन मेटेलिक मिनरल्स मिलेंगे। हाँ भैया आज तो आज पता नहीं <laughs> ठीक है, तो वहां क्या बनेंगे आपके नॉन मेटेलिक मिनरल्स बनेंगे। जैसे लाइमस्टोन के डिपॉजिट्स कहाँ मिलते हैं? कॉकस रीजन ऑफ फ्रांस में मिलते हैं। मैग्नीज कहाँ मिलेगा? जॉर्जिया में और यूक्रेन में। फॉस्फेट कहाँ मिलेगा? अल्जीरिया में। ठीक है, अब ये देश में याद नहीं करा सकती, ये वर्ल्ड के मैप पे देखने हैं आपको। ठीक है, इतना तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हो, ग्रुप ए ग्रुप बी की पोस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, इतना तो होमवर्क आपको करना पड़ेगा।
कोल पेट्रोलियम कहाँ मिलेंगे? इसी सेडिमेंट्री स्ट्रेटा में मिलेंगे, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक के थोड़ा नीचे जाओ, जाओगे तो आपको पेट्रोलियम मिलेगा, पेट्रोलियम से थोड़ा ऊपर क्या मिलेगी? गैस, नेचुरल गैस, ठीक है। एशिया में क्या-क्या मिनरल मिल सकते हैं ये डायग्राम में दिया। ये वैसे मैं आपको इकोनॉमिक ज्योग्राफी कराऊँगी, जैसे कोल के लिए अलग से कराऊँगी, है ना, तो बस इसकी रीडिंग लेनी है आपको। आपको बस ये याद रहे कि कौन सा रीजन किस, अ, मिनरल की वजह से फेमस है। जैसे रूर जर-, जर्मनी, है ना, या आपका इंडिया का जो छोटा नागपुर प्लेट्यू, है ना, कि कौन सा कहाँ कहाँ मोटा सा बेसिकली मिलता है। नहीं तो ये इकोनॉमिक ज्योग्राफी अलग से कराऊँगी, उसमें सारा कराऊँगी टाइप, अ, जो है वो, अ, इसके वाइज। जैसे एशिया किसके लिए फेमस है? टिन के लिए। कितना प्रोड्यूस करता है? More than half of the tin. जितना इस वर्ल्ड में होता है उसका आधा टिन कहाँ होता है? एशिया में। बस ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, कौन कौन से देश हैं, क्योंकि ना ये एनसीईआरटी में थोड़ी सी आउटडेटेड इंफॉर्मेशन है, अभी लेटेस्ट हो सकता है कोई और कंट्री टॉप कर रही हो, है ना, तो इसलिए इस चैप्टर को थोड़ा सा मैं अवॉइड कराती हूँ। टिन का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन इन कंट्रीज में होता है, ठीक है। चलो, यूरोप में क्या मिलेगा? आयरन ओर, ठीक है। देन जैसे रशिया हो गया, यूक्रेन हो गया, फ्रांस हो गया, इन सब में। Next is your North America. North America को बेसिकली तीन रीजन में क्लासिफाई करते हैं ये लोग मिनरल के तरीके से। तो पहला कौन सा? कैनेडियन रीजन, है ना, ये वाला हो गया, है ना, ग्रेट लेक से ऊपर वाला नॉर्थ वाला एरिया, एपलाशियन रीजन, ठीक है। Then your and the mountain ranges of the west, ठीक है। तो इनमें क्या क्या मिलेगा? बेसिकली ये जो आपकी कैनेडियन शील्ड है, this is famous for coal, ठीक है। एपलेशियन रीजन, अ, ये सॉरी, ये कॉपर, यूरेनियम और कॉपर के लिए, और ये जो शील्ड रीजन है ये कोल के लिए। And then your western Cordilleras have vast deposit of copper, lead, zinc, gold and silver, ठीक है। तो ये बेसिकली नॉर्थ अमेरिका इन चीजों के लिए फेमस है। सारा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ग्रेट लेक्स देख लेना भाई, कौन सी लेक्स को ग्रेट लेक बोलते हैं और कहाँ है, यहाँ है। पता चला यूपीएससी का पेपर, ये ग्रेट लेक्स बोलते हैं इस रीजन को, ये है जो। साउथ अमेरिका, ब्राजील फेमस है किस चीज के लिए? आयरन ओर के लिए, ठीक है। चाइल्ड पेरू कॉपर के लिए, ठीक है। ये सब आपको पता होना चाहिए। चलिए, किसी और कंट्री का नाम तो नहीं है इसमें? नहीं। ऑयल के लिए वेनेजुएला, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर वेनेजुएला, सबसे ज्यादा जो है रिसोर्सेज वेनेजुएला में मिलते हैं। बाकी जो ओपेक कंट्रीज हैं वो ज्यादा प्रोड्यूस करती है। अफ्रीका, किम्बरले प्लेट्यू अफ्रीका का, कहाँ है किम्बरले प्लेट्यू, ये आपको देख करके आना है अफ्रीका में, ठीक है। वो किसके लिए फेमस है? डायमंड एंड गोल्ड वगैरह के लिए, ठीक है। चलिए, ऑयल कहाँ मिलेगा? Nigeria, Libya and Angola. Libya तो आपका ये, अ, ओपेक कंट्रीज में भी तो है ना। ऑस्ट्रेलिया किसके लिए फेमस है? बक्साइट के लिए, ठीक है। और गोल्ड, डायमंड, निकल भी होता है, कॉपर, लेड, जिंक ये सब भी मिलता है, और लार्जेस्ट डिपॉजिट ऑफ गोल्ड भी है। प्रोड्यूसर में और डिपॉजिट होने में फर्क है, है ना। दो चीजें होती है ना, एक तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर होता है कि वो प्रोड्यूस कर रहा है, एक उसके पास क्या है, डिपॉजिट्स है। डिपॉजिट जरूर थोड़े प्रोड्यूस भी कर रहा होगा, बस डिपॉजिट्स है। दूसरा एक्सपोर्टर, जरूरी नहीं जिसके पास लार्जेस्ट डिपॉजिट भी है वो एक्सपोर्ट भी करता होगा। इंडिया में बहुत सारी चीजों के लार्जेस्ट डिपॉजिट है पर हम एक्सपोर्ट नहीं करते क्योंकि, अ, देश में डिमांड इतनी है, है ना। तो तीन तरीके से देखना होता है किसी भी मिनरल के लिए देखेंगे तो। अब ये कह रहे हैं एंटार्क्टिका किसके लिए है, बहुत सारे हैं, but basically, uh, uh, trans Antarctic mountains, जो प्रिंस चार्ल्स माउंटेन है उसके आसपास का एरिया जो है वो मिनरल्स के लिए फेमस है, ठीक है। Iron ore also present in commercial quantity, but वहाँ जाकर के हम इनका प्रोडक्शन जो है इतनी टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं है कि इतने लो टेम्परेचर के साथ हम प्रोडक्शन कर सके, ठीक है। डिपॉजिट तो है। और दूसरा क्या है कि एंटार्क्टिका इज बेसिकली किसी एक कंट्री के अंडर नहीं है।
इसकी भी एक ट्रीटी भी है ना एंटार्क्टिका की, कि उसके अकॉर्डिंग हम वहाँ पे कर नहीं सकते।
हाँ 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 हाँ, नहीं कर सकते, दैट्स वाई डिपॉजिट्स हैं बट हम वहाँ से नहीं प्रोड्यूस करते क्योंकि एक, एक कंट्री का है ही नहीं रीजन, वहाँ पे कौन जाकर के प्रोड्यूस करेगा, इंडिया करेगा या दूसरी कंट्री करेंगी, किसी का नहीं, नो मैन लैंड बोलते हैं, है ना, कि किसी का नहीं है इसमें। यूजेस क्या हो सकते हैं, इंडस्ट्री में यूज होता है, जेम्स एंड ज्वेलरी में यूज होते हैं आपके मिनरल, और बेसिकली, अ, कॉपर जो है वो कहाँ कहाँ नहीं यूज होता, दैट इज पाइप्स और आपका जो है ये वायर्स, इन सारी चीजों में। सिलिकॉन कहाँ हो सकता है, कंप्यूटर इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा यूज होता है, सिलिकॉन वैली है ना, तो इसी के नाम पे रख दिया गया। देन आपका क्वार्ट्ज जो है, एल्यूमिनियम किस किस के लिए, बक्साइट से निकाला जाता है ना, ऑटोमोबाइल्स और एरोप्लेन्स में यूज होता है। एल्यूमिनियम हाँ किचन में भी यूज करते हैं, but it is very harmful, करना नहीं चाहिए। कंजर्व किया जाना चाहिए तीन तरीके से, तीन चीजें हम कर सकते हैं इनको कंज्यूम, अ, जो है कंजर्व करने के लिए। रिसाइकिल करो, है ना, जो आपके फोन्स हैं आप क्या करते हो जब इस्तेमाल ये खराब हो जाता है फेंक देते हो ना, फेंको मत, इसको रिसाइकिल करने के लिए दो। रिसाइकिल करके कहा उसको रीयूज कर सकते हैं। फिर जो है जित-, जितना कम जो है वो वेस्ट प्रोड्यूस कर सकते हो उतना कम करो, ठीक है। तो ये तीन आर की वजह से मिनरल्स को कंजर्व किया जा सकता है। पावर रिसोर्सेज, पावर का मतलब क्या है, इलेक्ट्रिसिटी की बात कर रहा है ये। पावर के लिए दो तरह के रिसोर्स है, कन्वेंशनल, कन्वेंशनल का मतलब जो कभी से ट्रेडिशन से चले आए, किन से एनर्जी या पावर किससे यूज करते हैं हम, जनरली फायरवुड फॉसिल से, है ना। एनर्जी इसी से होती है, आजकल सिलेंडर वगैरह और ये सारी चीजें चली हुई है, पहले तो फायरवुड से ही होती थी, है ना। इनको कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी कहा गया। कन्वेंशनल मतलब जो ट्रेडिशनल, अ, दौर से चली आ रही है। देन आपका फायरवुड के बारे में बात करेगा। फायरवुड क्या होता है बेसिकली, कब किस चीज के लिए यूज होता था, कुकिंग और हीटिंग के लिए यूज होता था। इसमें क्या होता है, remi-, remains of plants and animals जो है धरती के अंदर जो है बिलियन ऑफ ईयर्स के लिए दबाए गए, उनसे क्या मिला, फॉसिल फ्यूल मिला, जिससे क्या बना, coal, petroleum and natural gas बनी। चलिए अब ये कह रहा है ऑयल और नेचुरल गैस के बीच का एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करेगा। मतलब मेरे हिसाब से तो कोई ज़्यादा इस्तेमाल का है नहीं, मेंस का आंसर जरूर लिखा जा सकता है, बाकी प्री में एज सच कुछ है नहीं। ऑयल क्या है, ट्रांसपोर्ट इजीली किया जा सकता है नेचुरल गैस के कंपैरेटिवली, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री का बेस है ये। डिसएडवांटेज क्या है कि अगर आप ऑयल को बर्न करते हो या नेचुरल गैस को बर्न करते हो, डिप्लीट करता है ऑक्सीजन को, ठीक है, पॉल्यूटेंट होते हैं और new fossil fuel is not easy, ठीक है। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी दे रखे हैं, ये फायरवुड हो गया, ऑयल हो गया, नेचुरल गैस होगी, कोल हो गया और हाइडल पावर। हाइडल पावर का मतलब क्या है, पानी वाली, ठीक है, टरबाइन मूव करती है, पानी पे डैम चला। दिस इज आल्सो कन्वेंशनल, बहुत पुराने टाइम से चला आ रहा है। चलिए इनके एडवांटेज डिसएडवांटेज आपको पढ़ना है कि क्या तो इससे ठीक हो सकता है और क्या इससे बुरा होगा। जैसे हाइडल पावर से है, पॉल्यूशन नहीं करती बिल्कुल भी, देन इरिगेशन वगैरह के भी यूज में किया जा सकता है, वहां पर हम जो है फिशिंग भी कर सकते हैं जहां डैम का पानी इकट्ठा हो रखा है, और हमारे लिए सस्ता भी पड़ता है, ठीक है। पर डिसएडवांटेज दूसरे टाइम पे ये हो सकता है कि बेसिकली सेटअप जो है वो सेटअप करना एक बार में एक्सपेंसिव पड़ेगा, दूसरा वहाँ की जो लोकल कम्युनिटीज हैं उनको आपको वहाँ से मूव करना पड़ेगा। ये जितने प्रोटेस्ट होते रहते हैं इसलिए होते रहते हैं। कोल को क्या कहा गया है, बरिड सनशाइन कहा गया है कोल को, ठीक है। इंजन्स में यूज होता है, पहले स्टेम, स्टीम इंजन्स नहीं होते थे और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए यूज होता है। कोल को थर्मल पावर भी कहते हैं, ठीक है। अब ये कोल के कह रहा है कि लीडिंग प्रोड्यूसर कौन है, ये लोग। कंट्री की बात करें, इंडिया में कहाँ, झरिया, रानीगंज, धनबाद, बोकारो, ये सब झारखंड में, यहाँ पर कोल सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है, ये याद रखने आपको। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम को ब्लैक गोल्ड भी कहा गया, हाँ। चीप पेट्रोलियम प्रोड्यूसिंग कंट्रीज कौन कौन से हैं, Iran, Iraq, Saudi Arab and Qatar, ठीक है। और दूसरे USA, Russia, Venezuela and Algeria, ठीक है। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो Digboi Assam, Bombay High Mumbai and deltas of Krishna Godavari river. हमारे यहाँ ज्यादा नहीं है, हमें तो ज्यादातर जो है अपना 90% इंपोर्ट ही करना पड़ता है, ठीक है। नेचुरल गैस की बात करूं जहाँ आपके ये मिलेंगे, अ, पेट्रोलियम मिलेगा, उससे ऊपर नेचुरल गैस मिलेगी, ठीक है। तो डिपॉजिट जनरली वही होता है जहाँ पर आपका पेट्रोलियम मिलेगा। चलिए बस ये है, अ, इसमें से देखना है कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन-कौन से हैं, Russia, Norway, UK and Netherlands. देखो भाई इनकी रैंकिंग ना ऊपर नीचे होती रहती है, तो लेटेस्ट आपको ढूंढनी है कि नेचुरल गैस के लीडिंग प्रोड्यूसर अभी।